हाई फ्रेंड्स आज हम चालू करेंगे हैं मॉडरन से इसकी प्लेलिस्ट के लेक्षे नमबर फाइग के साथ जो है डी ब्रॉगली वेवस के उपर वीडियो चालूने से पहले एक डिस्क्लेमर और एक रिक्वेस्ट प्लीज आपसे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें 1000 सब्सक्राइब करने में मदद कीजिए और वीडियो अगर आपको पसंद है तो प्लीज लाइक भी कर दीजिए वीडियो को हम चालू करते हैं लेक्षे नमबर फाइग के साथ डी ब्रॉगली वेवस के उपर तो यह जो है बेसिकली यह ऐसा कंसेप्ट है जो हमें है करता है to connect the wave nature with the particle nature cause की जो momentum है वो एक particle से related होता है frequency एक wave से related होती है और इस formula से हमें मिलता है momentum equal to h new by c okay h जो है वो equal होता है 6.66 into 10 power minus 34 के बराबर c है speed of light that is 2.99 into 10 power 8 meters per second तो इससे हमें मिलता है lambda wavelength equal to h by p तो p equal to h by lambda lambda को हमने लिख दिया c by new और new गया उपर that is frequency frequency तो h new by c आ गया अब lambda equal to h by p में हमने पी को लिखा mv और हमने इदर गामा इंट्रोड्यूस कर दिया that is a relativistic factor and is equal to one by under root of one minus b square by c square वी जो है वो है velocity of the particle ओके अब हम एक portion लेते हैं कि एक 46 ग्राम का एक गॉल्फ बॉलर मान लीजिए ओके उसके velocity दी हुए 30 meters per second तो उससे हमें wavelength कितनी मिल जाएगी h by p कर लेते हैं तो p को लिख दिया mv h हो गया है 6.626 इंटू 10 बावर माइनस 34 जूल्स पर सेकेंड divided by m क्या है 46 ग्राम उसको हम ऐसा यूनिट्स में kg भी लेंगे तो 46 इंटू 10 बावर माइनस से रियल लाइफ में क्योंकि यह बहुत छोटी है मतलब अगर एक गॉल्फ बॉल है वह भी देखा जाए तो उसके पास भी पार्टिकल नेचर तो उसका है ओके जो हम नॉर्मली न्यूटोनियन मेकेनिक्स से सॉल्व कर रहे होते हैं पर उसका एक वेव नेचर भी है जो हम इ इतना ही है वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीस लाइक कर लीजिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए